आज मैं आ गई हूँ अपने मम्मी के घर पर, जहाँ बनता है बिल्कुल देसी खाना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर मम्मी ने ले लिया है एक मिट्टी का बर्तन, जिसमें मम्मी डाल रही है दही। यहाँ पर मेरी मम्मी बनाने वाली है तड़के वाला रायता और साथ ही साथ मैं धनिया काट रही हूँ तो दूसरी तरफ मम्मी हरे प्याज जो होते हैं ना, उनको छील रही है। छोटे छोटे कट करने के बाद में मम्मी ने इस हांडी में दही के साथ में इन प्याज को भी मिला दिया है और रायते में ये प्याज जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और साथ ही साथ मैंने इसमें थोड़ा सा धनिया डाल दिया, फिर मम्मी ने इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया और थोड़ी सी लाल मिर्ची डाल दी। इसी के साथ में मम्मी ने यहाँ पर थोड़ी सी छाछ भी डाल दी और इन सबको मम्मी ने अच्छे से मिक्स कर दिया। हमारे यहाँ पर जब भी मैं आती हूँ तो चूल्हे का ही खाना बनता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। तो कुछ इस तरीके से फिर इसके बाद मम्मी ने एक करछी ली और उसमें लगभग डेढ़ चम्मच के करीब देसी घी डाला और इसके बाद में इसको आँच पर कुछ इस तरीके से घी अब अच्छे से मेल्ट होना शुरू हो गया है। तो क्या दोस्तों आप भी गांव का खाना खाते हैं या फिर आप शहर में रहते हैं? अगर आप गांव में रहते हैं तो क्या आप भी इसी तरीके से अपने घर पर खाना बनाते हैं? अगर ऐसा है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो यहाँ पर माँ ने मेरी डाल दिया है जीरा। जीरा माँ ने बताया कि तड़के के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर अच्छे से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से घी जो है वो गर्म हो गया और इसी के साथ में माँ ने यहाँ पर डाल दी है हल्दी। हल्दी को माँ अच्छे से पका रही है ताकि ये थोड़ी सी जो है भुन जाए और जैसे ही ये भुनेगी आप देखना कि इसका जो कलर है वो थोड़ा चेंज हो जाएगा। तो क्या आप भी तड़के वाला रायता खाते हैं? अगर खाते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज हमारे घर पर बनने वाला है रायता, वो भी तड़के वाला और साथ ही साथ बाजरे की रोटी, वो भी मम्मी के स्टाइल में, जो बहुत ही इजी है बनाना। तो इस तरीके से माँ ने अब लगा दिया है तड़का। देख सकते हैं कि किस तरीके से माँ ने रायते में तड़का लगा दिया है और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। माँ ने एक दो मिनट इसके ढक्कन को बंद करके रखा है ताकि इसकी जो स्मेल है वो पूरे रायते में अच्छे से फैल जाए। और आप देख सकते हैं कि रायते का जो कलर है वो पूरे तरीके से चेंज हो गया है और बहुत ही अच्छा जो है वो रायता लग रहा है और ये खाने में भी उतना ही टेस्टी होता है। तो इसी के साथ में माँ ने यहाँ पर तवा भी चढ़ा दिया है और अब माँ बाजरे के जो आटा है उसको छान रही है, अच्छे से छान रही है ताकि इसमें कोई भी जैसे मोटे मोटे दाने होते हैं ना वो ना रहे। और इसी के साथ में माँ ने यहाँ पर थोड़ा सा नमक भी आटे में मिला दिया है। और अब माँ ने यहाँ पर गर्म पानी भी लिया है और गर्म पानी के साथ में माँ ने आटे को अच्छे से मिक्स करना शुरू कर दिया। माँ मेरी एक साथ ही बाजरे का आटा नहीं गूंथती है, थोड़ा थोड़ा करके गूंथती है ताकि आटा जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छे से गूंथा जाए।
तो कुछ इस तरीके से मम्मी ने बाजरे की आटा जो है वो गूंथ लिया है और अच्छे से मिक्स भी कर लिया है। अब माँ इसमें से लोई निकालेगी और अपने ही हाथों से अच्छे से फैला के मतलब बना लेगी। वो मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊँगी। जैसे जैसे पानी की ज़रूरत होगी माँ उसको अच्छे से मिक्स करना शुरू कर देगी। तो क्या आपके घर में भी बाजरे की रोटी कुछ इसी तरीके से बनती है? क्योंकि हमारे यहाँ पे तो ऐसे ही जो देसी खाना होता है वो हमारे घर में कुछ इसी तरीके का अच्छे से बनता है। इसके बाद में मम्मी ने रोटी को जो है कुछ इस तरीके से फैलाया और बना दिया। तो फिर मैंने भी सोचा कि मम्मी मुझे भी आ, ऐसे ही करके बनाने दो, मुझे भी बनानी है रोटी। तो मम्मी ने कहा चलो ठीक है, ये वाली सिकने दो, मतलब पकने दो रोटी को, और उसके बाद में मैं तुम्हें भी लोई दे दूँगी और तुम भी बना लेना। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से मैंने मम्मी को बोला कि लाओ दे दो। फिर मम्मी ने मुझे भी एक लोई बना कर दी और फिर मैंने भी ट्राई करना शुरू करा। हालांकि मैंने पहले भी बाजरे की रोटी का वीडियो बनाया था, लेकिन यहाँ पर कुछ इस तरीके से मम्मी को देख देख कर बना रही थी और फाइनली मेरी रोटी भी बन गई, लेकिन मम्मी जितनी अच्छी रोटी नहीं बनी। तो मम्मी ने एक रोटी तवे पे डाल दी। उसके बाद में मैंने कहा मम्मी अब आप क्या करने वाली हो? तो मम्मी ने कुछ इस तरीके से हाथों की मदद से इसमें थोड़े थोड़े होल करना शुरू कर दिए बीच बीच में से, वो भी दोनों हाथों की मदद से। हालांकि थोड़े से गर्म थे, लेकिन मम्मी थोड़ी एक्सपर्ट थी तो इसे बड़े ही आसानी से कर लिया और उसके बाद में दूसरी साइड से भी इसे पकाना शुरू कर दिया। दूसरी साइड मम्मी ने थाली तैयार कर दी जिसमें मम्मी ने चटनी डाली थी और साथ ही साथ रोटी दूसरी तरफ सिक भी गई। सारे काम एक साथ ही हो रहे थे मम्मी के। और इसी में मम्मी ने थोड़ा सा देसी घी भी डाल दिया। देसी घी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपके घर में मक्खन भी हो तो मक्खन भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो बाजरे की रोटी के साथ में हम मक्खन और देसी घी ज़रूर खाते हैं और साथ ही साथ रायते का भी इस्तेमाल करते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जो बाजरे की रोटी है वो पककर तैयार हो गई। फिर मम्मी ने थोड़ा सा इसमें धनिया भी डाल दिया। जो खेत वाला धनिया होता है ना, जो गांव में बनता है, वो उसकी खुशबू भी बहुत ही अच्छी वाली होती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देख सकते हैं कि बाजरे की रोटी और धनिए के साथ अब और अब आ गया है इसमें रायता। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो दोस्तों आप अगर इस तरीके से अपने घर पर खाना बनाते हैं तो ज़रूर बनाकर तैयार कीजिएगा। और मम्मी ने दे दी है अपने जमाई राजा को थाली और जमाई राजा अब खा रहे हैं और बोल रहे हैं कि बहुत ही अच्छा खाना है। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं चलती हूँ, बाय बाय।